Welcome back friends, आज के इस video में हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 4 financial planning. ठीक है, तो financial planning चैप्टर शुरू करने से पहले हमें कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पता होनी चाहिए, उसे हम पहले पता कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सिंपल आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। ठीक है, अभी हम सबको पता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में 1 जुलाई 2017 से हमारे इंडिया में एक नया टैक्स जारी किया है और उसका नाम है GST। ठीक है, तो GST मतलब क्या कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इसमें सब प्रकार के टैक्स इंक्लूड किए हुए हैं। पहले कैसे था कि कुछ इंटरटेनमेंट का टैक्स अलग था, कुछ अलग अलग प्रकार के जो टैक्स थे। ठीक है, तो सब प्रकार के टैक्स ड्यूटी वगैरह सब मिला के एक ही टैक्स बनाया है, उसका नाम है GST, goods and service tax. ठीक है, तो GST है उसमें दो प्रकार के सब टैक्स इंक्लूड होते हैं। मतलब अगर GST 5% रहेगा तो देखिए यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। GST दो प्रकार के टैक्स से बन के मिला है। ठीक है, देखिए यहाँ पे SGST मतलब state goods and service tax यानी CGST मतलब central goods and service tax. ठीक है, तो मतलब देखिए अभी GST अगर 5% रहेगा तो SGST उसमें से 2.5% रहेगा और CGST उसमें से 2.5% रहेगा। ठीक है, मतलब जो टोटल GST होता है तो उसका जो हाफ रहता है वो एक SGST रहता है और दूसरा CGST, मतलब CGST और SGST दोनों मिला के GST इन कंफर्म होता है। ठीक है, GST बन जाता है। ठीक है, तो अभी हमें देखना है कि ये GST कैसे हम इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं, कैसे GST apply करते हैं और इसकी कैलकुलेशन हम किस प्रकार से कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाऊंगा मोबाइल में। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक टैक्स इनवॉइस दिया हुआ है, मतलब टैक्स कैसे अप्लाई होता है उसका पूरा कैलकुलेशन वगैरह इसमें है। ठीक है, एक्नॉलेजमेंट दिया हुआ है हमें। तो देखिए यहाँ पे सीरियल नंबर दिया हुआ है, फिर HSN code, HSN code मतलब जो प्रोडक्ट का कोड होता है। ठीक है, नेम ऑफ प्रोडक्ट देखिए यहाँ पे पेड़े लिखा है, पेड़ा। ठीक है, और रेट दिया है 400 रुपीज़ पर केजी, 1 किलो के 400 रुपये इसका रेट है। ठीक है, और क्वांटिटी कितना लिया है 500 ग्राम। ठीक है, मतलब आधा केजी लिया है। ठीक है, और टैक्सेबल अमाउंट कितनी होगी फिर, आधा किलो 400 रुपये, 400 रुपीज़ पर केजी है। ठीक है, मतलब 500 ग्राम का कितना हो गया, हाफ केजी हो गया ना, मतलब 500 ग्राम मतलब तो 4 kg 400 rupees पर केजी है, इसलिए टैक्सेबल अमाउंट कितने हो जाएगा 200, हाफ इसके बराबर। ठीक है, तो टैक्सेबल अमाउंट हमने लिखी। टैक्सेबल अमाउंट मतलब जो अमाउंट पे हम टैक्स लगाने वाले हैं अभी GST। ठीक है, अभी तक उसमें टैक्स नहीं लगाए, उस अमाउंट को टैक्सेबल अमाउंट बोलते हैं, जो प्रोडक्ट की ओरिजिनल कीमत है। ठीक है, अभी देखिए CGST, अभी जो पेड़े है इस टाइप के जो प्रोडक्ट पे कितना रेट बताया इन्होंने, देखिए रेट ये 2.5% CGST लगेगा और SGST 2.5% लगने वाला है ये पेड़े पे, ठीक है। तो देखिए 2.5% 200 का कितना हो जाएगा, 2.5% अगर आप 200 का निकालेंगे तो ये बन जाएगा 5 रुपये, ठीक है। और सेम यहाँ पे भी 2.5 है तो यहाँ पे भी 5 रुपये हो जाएंगे टैक्स, ठीक है। तो 5 रुपये और 5 रुपये दोनों मिला के 10 रुपये। और रेट टैक्सेबल अमाउंट मतलब जो ओरिजिनल कॉस्ट है उसमें अगर हम ये टैक्स इंक्लूड करेंगे CGST और SGST दोनों मिला के GST होता है, तो दोनों की एडिशन होगी 10, 200 प्लस 10 हो जाएगा 210। तो टोटल अमाउंट हो गई हमारी 210 रुपीज़, ठीक है। तो टैक्स लगा के 10 रुपये इस पर टैक्स लगाए, 2.5 और 2.5, मतलब GST का रेट कितना है यहाँ पे 5% GST लगाए, ठीक है, CGST और SGST मिला के। अभी सेकंड देखिए, यहाँ पे सेकंड देखते हैं हम चॉकलेट। देखिए इसका HSN number, इसका कुछ हमें इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कैलकुलेशन में, ठीक है। तो देखिए नेम ऑफ प्रोडक्ट क्या है, चॉकलेट। चॉकलेट क्या है रेट उसका 80 रुपीज़, क्वांटिटी एक बार के 80 रुपये चॉकलेट का रेट है, ठीक है। तो टैक्सेबल अमाउंट कितनी होगी, एक बार लिया है 80 रुपये का एक है तो 80 रुपये हो जाएंगे, ठीक है। अभी CGST GST calculate करने वाले, अभी CGST देखिए यहाँ पे 40% 14% CGST लगने वाला है 80 रुपीज़ पे, तो 14% CGST हो जाएगा 11.20 रुपीज़ 80 रुपीज़ का, ठीक है। और आपको ये ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि हम कैलकुलेशन कैसे करते, 40% कैसे निकालते, सब मैं आपको कैलकुलेशन करते टाइम पे बताऊंगा। तो ऊपर ऊपर से आपको यही समझना है कि मैं बता क्या रहा हूँ, वो कंसेप्ट आपको समझना है इस बार, ठीक है। तो 40% 14% 80 का हो जाएगा 11.20 रुपीज़, और ये 14% मतलब GST कितना लगा है 14% 14, 28% GST है चॉकलेट पे, ठीक है। CGST उसमें से 40% है और ये GST 14% है, ठीक है। दोनों ये भी 11.20 हो जाएगा, सो दोनों मिला के हो जाएगा 22.40 रुपये, ठीक है। तो टोटल जो 80% पे जो GST लगेगा वो कैलकुलेट करके हो जाएगा 102.40 रुपये, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझना है कि GST और SGST कैसे लगता है। और एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि अगर आपको GST calculate करना है, अगर GST calculate करना है आपको, ठीक है, तो ये CGST plus SGST दोनों की एडिशन करके जो GST बनता है वही हमारा ओरिजिनल GST होता है, ठीक है। तो GST के हाफ पार्ट CGST होता है और SGST उसका दूसरा हाफ पार्ट होता है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अभी हम प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं, वहाँ पे कैलकुलेशन कैसे करेंगे आपको आसानी से पता चल जाएगा। तो चलिए प्रैक्टिस सेट 4.1 की तरफ चलते हैं। प्रैक्टिस सेट 4.1 का फर्स्ट क्वेश्चन है, Pawan Medicals supplies medicines on some medicines the rate of the GST is 12%, then what is the rate of the CGST and SGST। ठीक है, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक Pawan Medical से वो कुछ मेडिसिन सप्लाई करते थे कुछ मेडिसिन, ठीक है, on some medicine the rate of the GST is 12%, मतलब जो GST है medicine पे वो 12% दिया हुआ है। तो हमें पता है कि GST दो टैक्स मिला के बनता है, CGST और SGST, ठीक है। तो GST का हाफ CGST होता है और दूसरा हाफ होता है SGST, ठीक है। तो अभी हम कैलकुलेट करेंगे। तो हमें क्या बोला था, what is the rate of the CGST and SGST, ठीक है। तो पहले हम गिवन लिख देंगे। गिवन क्या दिया है, GST rate दिया हुआ है, GST rate is 12%, therefore CGST is equal to SGST, ठीक है। CGST और SGST equal होता है और क्या होता है वो GST के हाफ। तो GST कितना है, 12% का हाफ हो जाएगा 6%, ठीक है। तो हमारा जो CGST is equal to SGST is equal to 6% आ गया, ठीक है। तो देयरफॉर हम यहाँ पे लिखेंगे CGST and SGST on medicines is 6% each, मतलब जो CGST और SGST दोनों 6-6% रहेंगे, ठीक है। अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभी सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। On certain articles if rate of CGST is 9% then what is the rate of the SGST and what is the rate of the GST, ठीक है। CGST दिया हुआ है हमें 9% और हमें SGST और GST निकालना है, ठीक है। तो मैं गिवन लिख देता हूँ पहले क्या दिया हुआ है। गिवन हमारे पास दिया हुआ है CGST is 9%, therefore CGST is equal to 9%, ठीक है। तो हमें पता है CGST और SGST तो एक ही होता है, सॉरी अलग अलग होते हैं लेकिन उनकी वैल्यू तो सेम होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे but CGST is equal to SGST, state government का और सेंट्रल गवर्नमेंट का दोनों टैक्स तो इक्वल ही होते हैं, ठीक है। तो therefore CGST is equal to SGST equal to 9%, तो हमारा जो SGST भी आ गया 9%। और GST क्या होता है दोनों मिला के, तो हम यहाँ पे लिखेंगे therefore GST is equal to CGST plus SGST, ठीक है। तो CGST हमारा है 9% और SGST भी 9%, तो हमारा टोटल देयरफॉर मैं यहाँ पे लिखता हूँ GST is equal to 9 + 9 18%, ठीक है। तो जो सर्टन आर्टिकल पे जो GST लगने वाला है वो 18% रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से हमें कैलकुलेशन करना है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, Mrs Real Paint Mrs real paint नाम का एक शॉप है, sold 2 tins of lustre paint and taxable value of each tin is 2800 rupees. ठीक है, जो मिसेस Real Paint नाम का जो शॉप है उन्होंने 2 टिन बेचे हैं। ठीक है, और देखिए उन्होंने बताया है कि taxable value of each tin is 2800 rupees. Taxable value मतलब जिस पे अभी तक टैक्स नहीं लगा है, जो ओरिजिनल वैल्यू है प्रोडक्ट की वो बिना टैक्स के, उसे बोलते हैं टैक्सेबल वैल्यू। ठीक है, एक टिन की है 2800 रुपीज़। ठीक है, तो 2 टिन की कितनी हो जाएगी, 2 मल्टीप्लाई बाय 2800 रुपीज़। ठीक है, और उन्होंने बताया कि the rate of the GST is 28%, GST का जो रेट है वो 28% है। Then find the amount of CGST and SGST charge in the tax invoice. तो हमें CGST की कितनी अमाउंट होगी और SGST की कितनी अमाउंट होगी वो हमें फाइंड करनी है। ठीक है, तो पहले हम लिखते हैं क्या क्या दिया हुआ है हमें। तो गिवन लिखता हूँ मैं यहाँ पे। तो हमें दिया हुआ है देखिए यहाँ पे ईच टिन is 2800 rupees. ठीक है, taxable value of each tin is 2800 rupees. ठीक है, 2800 रुपीज़ है। ठीक है, तो टोटल टिन कितने अपने, 2 टिन है। ठीक है, therefore taxable value of 2 tin is equal to कितनी हो जाएगी, 2 मल्टीप्लाई बाय 2800, सो ये बन जाएगा 5600 रुपीज़। 2 टिन की जो सेलिंग प्राइस है टैक्सेबल अमाउंट वो है 5600 रुपीज़। ठीक है, अभी और हमें क्या दिया हुआ है, GST दिया हुआ है 28%, GST rate is 28%। तो हमें पता है GST क्या होता है, CGST और SGST बन के मिलता है। मतलब जो CGST और SGST की दोनों की वैल्यू सेम रहती है और वो GST के हाफ रहती है। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे CGST is equal to SGST is equal to 2800 upon 2, sorry 28% upon 2 is equal to ये हो गया 14%। ठीक है, तो CGST और SGST दोनों मिला के कितना बनेगा, 14% टैक्स लगेगा। ठीक है, तो हमें अमाउंट करनी है, रेट नहीं पूछा था, हमें अमाउंट फाइंड आउट करनी की कितनी होगी। ठीक है, CGST और SGST के। तो अमाउंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस 5600 रुपीज़ जो अमाउंट है दोनों टिन की उसका 14% निकालेंगे। ठीक है, तो therefore CGST amount Is equal to SGST amount. CGST और SGST का रेट सेम होगा तो अमाउंट भी तो सेम ही रहेगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 14% निकालेंगे 5600 रुपीज़ का। टोटल जो टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, 5600 मल्टीप्लाई बाय 20%, सॉरी 14% मतलब 14/100 लिखेंगे हम इसे, या ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो अभी कैलकुलेशन करेंगे, ये दो जीरो गए, ये दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, 14 मल्टीप्लाई बाय 56, ठीक है। तो दोनों का मल्टीप्लाई करके हमारा जो आंसर आएगा वो है 14 मल्टीप्लाई बाय 56 आ जाएगा 784 रुपीज़, ठीक है। तो CGST और SGST charge in the invoice is 784 rupees.